बागमारा में आम जेनों के लिए लाखों की लागत से बना तहसील कचेहरी सरकारी भवन इन दिनों खंडहर में तबदील होने की कगारबर है भवन को बने करीब आठ साल बीद के हैं लेकिन सरकारी उदासींता की वज़े से अब तक ये शुरू नहीं हो पाया है हरीना पंचायत में स्थित तहसील कचाहरी भवन खंडहर में तबदील हो चुका है या यूं कहें कि अब ये अपने अंदिम सांसे गिन रहा है बागमारा अंचल कार्याले द्वारा निर्मित ये कार्याले हरीना गोमो मोख्यमार्ग पर इस सोच के साथ बनाये गया था कि तहसील कचाहरी से जुड़े जरूरत मंद ग्रामीनों को काफी सुविधा हो गया पर ये भवन तो 2012 में बन कर तैयार हो गया लेकिन इतने साल व्याद भी आज तक इसका शुभारम्ब नहीं हो पाया लेकिन नहीं होने से इन सुनिर रभानी को दिया तो बाद में जब इस पर पहल किया गया शीयो को बोला गया ओटो टांसफर हो गया जुसरा CEO जब आया तो बात को उठाएं तो सुन के मने अनसुना कर दिया तहसील कचहरी भवन निर्मान के बावजूद भी अब तक शुरू नहीं हुआ इसके पीछे के कारणों के बारे में बागमारा CEO से जब पूछा गया तो जो जवाब मिला वो सुन लीजे बारहाल भवन के स्थिती को सुधारने के लिए फिर से राशी का खर्च करने का विचार ये साबित करता है कि ये तहसील का चहरी अफसरों को तो खंडहर बन कर भी लाब दे रहा है पर अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि ग्रामीनों को ये लाब कब तक पहुचा पता है बागमाराजी नियूज 11 भारत के लिए अशूप की रिपोर्ट